हाई दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मेद करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे दोस्तों मैं मुहमद सोहिल खान और आप देख रहे हैं आपका अपना मनपसंद यूटूब चानल जिसका नाम है गुड्डू के बिलोग दोस्तों आज हम आए हुए हैं रुदोली शरीफ में यह कज़बा है और जो हमारे पीछे आप देख रहे हैं बनी हुई इमारत यह इमाम बाड़ा है यही पर गदर फिलिम की सुटिंग हुई है और आज हम इसके अंदर का आपको नजारा दिखाएंगे यह इंट्री गेट ह वाला इंट्री गेट अब यह दूसरा इंट्री वाला गेट ही यह मैं गेट है यहें इंट्र करेंगे अंदर के लिए चले अब हम अंदर की तरफ चलेंगे जैसे ही आप गेट के अंदर इंटिरी करेंगे तो आपको बहुत ही खुब्सूरत मस्जिद दिखाई देगी आप देख सकते हैं कितनी प्यारी मस्जिद दिखाई दे रहे हैं माशाल्ला यही पर जो है गदर फिल्म की सुटिंग हुई थी और अभी रमजान में जो है गदर टू की सुटिंग हुई थी कि यही है रुदौली का इमाम्बाड़ा इसका बहुत नाम है देखें कितना ही खुब्सूरत इमाम्बाड़ा है और इस इमाम्बाड़े के सामने गाडन बना हुआ है गाडन भी माशालला बहुत ही खुशूरत है जो पाकिस्तान का इसमें दिखाते हैं कुछ सेने की ये पाकिस्तान है गदर फिलिम में तो वो यही का हिस्सा है पाकिस्तान है ये सामने की सारी दीवारों पे आयते लिखी हुई है जो आपको ये काला साथ दिख रहा है ये आयत है अब देखें किलियर आ रहा है दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में सेयर करें चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें साथ मेबल आइकट के पटन को आल पे ज्रेस करें कि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप पक सबसे पहले पहुचें दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं इमाम बाड़े में छोटा छोटा दर्वाजा लगा हुआ है और इसे मोहरम में खोल देते हैं इसके अंदर सोने की ताजिया रखी हुई है और इसे बहुत दूर दूर से लोग आते हैं देखने के लिए जैसे ही मोहरम की दस्मी खत्म होती है वेसे इस गेट को बंद कर दिया जाता है दोस्तों ये पुराने जमाने के हिसाब से बना हुआ है और यहां की नकासिया बहुत ही दिल्चस्प है नब्बन मिया हवेली के नाम से इसे रुदोली में जाना जाता है दोस्तों हम आपको बता दें की रुदोली एक कस्बा है और यह कस्बा अयुद्या जिले में पढ़ता है और अयुद्या जिले को आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते होंगे हिंदुस्तान का परसिद्ध सहर है बहुत ही खुबसूरत गाडन बना हुआ है यहां के नजदी की जो अस्थानिये लोग हैं यहां पर आते हैं अपने फैमली के साथ में बच्चे लोग के साथ में और यहां पर इंजवाय करते हैं तो आप भी आईए यहां पर और करके अवाद कर